नीतिब चिन पंद्रह, ग्यारा से बीस तक, जबकि अधोलोक और बिनाशलोक यहोवा के सामने खुले रहते हैं, तो निश्चे मनुश्यों के मन भी ठट्था करने वाला डांटे जाने से प्रसंद नहीं होता, और न वह बुधिमानों के पास जाता है, मन आनंदित होने से प्रसंद रहता है, वह मानों नित्य भोज में जाता है, घबराहट के साथ बहुत रखे हुए धन से, यहोवा के भय के साथ थोड़ा ही धन उत्तम है, प्रेम वाले घर में सागपात का भोजन, बैर वाले घर में पले हुए बैल का मास खाने से उत्तम है, क्रोधी प्रेरितों 14, 8-28 तक, लुस्तरा में एक मनुष्य बैठा था, जो पावों का निर्बल था, वह जन्भी से लंगड़ा था, वह पॉलुस को बातें करते सुन रहा था, पॉलुस ने उसकी ओर टक्टकी लगा कर देखा कि उसे चंगा हो जाने का विश्वास है, और उचे श पर हमारे पास उतर आये हैं, उन्होंने बर्नबास को ज्यूस और पॉलुस को हिरमेस कहा क्योंकि वह बातें करने में मुख्य था, ज्यूस के उस मंदिर का पुजारी जो उनके नगर के सामने था, बेल और फूलों के हारफार्ट को पर लाकर लोगों के साथ बलिदान करना चाहता था, परन्तु बर्नबास और पॉलुस प्रेरितों ने जब यह सुना, तो अपने कपड़े फाड़े और भीर में लपके, और पुकार कर कहने लगे, हे लोगों, तुम क्या करते हो, हम भी तो तुम्हारे समान दू, खसुक भोगी मनुश्य हैं, और तुमें सुसमा चाहर सुनाते हैं कि तुम इन व्यर्थ वस्तूओं से अलग होकर जीवते परमेश्वर की और फिरो, जिसने स्वर्ग और पृत्वी और समुद्र और जो कुछ उनमें है बनाया, उसने बीते समयों में सब जातियों को अपने अपने मार्गों में चलने दिया, तो भी उसन पर पत्राव किया, और मरा समझकर उसे नगर के बाहर घसीत ले गए, पर जब चेले उसके चारों ओरा खड़े हुए, तो वहुटकर नगर में गया और दूसरे दिन बर्नबास के साथ दिर्बे को चला गया, वे उस नगर के लोगों को सुसमाचार सुना कर, और बहुत से चेले बना कर, लुस्त्रा और एकुनियूम और अंताकिया को लोट आए, और चेलों के मन को स्थिर करते रहे और यह उपदेश देते थे की विश्वास में बने रहो, और यह कहते थे, हमें बड़े कलेश उठाकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना होगा, और उन उन्होंने पूरा किया था परमेश्वर के अनुग्रह में सौंपे गए थे, वहां पहुँचकर उन्होंने कलिसिया इकठी की और बताया की परमेश्वर ने उनके साथ होकर कैसे बड़े-बड़े काम किये, और अन्यजातियों के लिए विश्वास का द्वार खोल दिया, और वे चेलों के साथ बहुत दिन तक रहे, एक राजाओं आठ, 22-66 तक, तब सुलेमान इस्राइल की पूरी सभा के देखते यहोवा की वेदी के सामने खड़ा हुआ, और अपने हाथ स्वर की और फैला कर कहा, हे यहोवा, हे इस्राइल के परमेश्वर, तेरे समान न तो दाउत को दिया था, उसका तूने पालन किया है, जैसा तूने अपने मुह से कहा था, वैसा ही अपने हाथ से उसको पूरा किया है, जैसा कि आज है, इसलिए अभे इस्राइल के परमेश्वर यहोवा, इस वचन को भी पूरा कर, जो तूने अपने दास मेरे पिता दाउत को दिया था उसे सच्चा से धकर। क्या परमेश्वर सच मुझ पृत्वी पर वास करेगा। स्वर्ग में वरन सबसे उचे स्वर्ग में भी तू नहीं समाता, फिर मेरे बनाय हुए इस भवन में कैसे समाएगा। तो भी है मेरे परमेश्वर यहोवा। अपने दास की जो मैं आज तेरे सामने कर रहा हूं, कि तेरी आँख इस भवन की और अर्थात इसी स्थान की और जिसके विश्रे तू ने कहा है, मेरा नाम वहां रहेगा, रात दिन खुली रहें, और जो प्रार्थना तेरा दास इस स्थान की और करे, उसे तू सुन ले. और तू अपने दास और अपनी प्रजा इस्राइल की प्रार्थना जिसको वे इस स्थान की और गिर्गिरा के करें उसे सुनना, बरं स्वर्ग में से जो तेरा निवास स्थान है सुन लेना, और सुनकर ख्शमा करना. जब कोई किसी दूसरे का अपराद करे, और उसको शपत खिलाई जाए, और वहा कर इस भवन में तेरी वेदी के सामने शपत खए, तब तू स्वर्ग में से सुनकर, अर्थात अपने दासों का न्याय करके दुष्ट को दुष्ट ठहरा और उसकी चाल उसी के सिर लोटा द तब तू स्वर्ग में से सुनकर अपनी प्रजा इसराईल का पाप खशमा करना, और उन्हें इस देश में लोटा ले आना, जो तूने उनके पुर्खाओं को दिया था। पानी बरसा देना दिन इस देश में रहें, जो तूने उनके पुर्खाओं को दिया था, उतने दिन तक तेरा भहे मानते रहें। फिर परदेशी भी जो तेरी प्रजा इसराईल का ना हो, जब वह तेरा नाम सुनकर दूर देश से आए, वह तो तेरे बड़े नाम और बलवंध हाथ और बढ तेरा भहे माने, और निश्चे जाने, कि यह भवन जिसे मैंने बनाया है, वह तेरा ही कहलाता है। जब तेरी प्रजा के लोग जहां कहीं तू उन्हें भेजे, वहां अपने शत्रूओं से लड़ाई करने को निकल जाएं, और इस नगर की ओर जिसे तूने चुना है, और प्रार्थना करें, तब तू स्वर्ग में से उनकी प्रार्थना और गिलगिलाहत सुनकर उनका न्याय कर। निश्पाप तो कोई मनुश्य नहीं है, यदि ये भी तेरे विरुद्ध पाप करें, और तू उन पर कोप करके उन्हें शत्रूओं के हाथ कर दे, और वे उनको उन शत्रूओं के देश में जो उन्हें बंदी करके ले गए हो, अपने संपूर्ण मन और संपूर्ण प्रांड से, तेरी और फिरें और अपने इस देश की और जो तूने उनके पुर्खाओं को दिया था, और इस नगर की और जिसे तूने चुना है, और इस भवन की और मैंने तेरे नाम का बनाया है, तुझ से प्रार्थना करें, तो तू अपने स्वर्गिय निवास स्थान में से उनकी प्रार्थना और गिल-गिलाहत सुनना, और उनका न्याय करना, और जो पाप तेरी प्रजा के लोग तेरे विरुद्ध करेंगे, और जितने अप्राद व और तेरी प्रजा इस्राइल की गिलगिडाहट की ओर ऐसी खुली रहें, कि जब जब वे तुझे पुकारें, तब तब तु उनकी सुन ले, क्योंकि है प्रभु यहोवा, अपने उस बचन के अनुसार, जो तुने हमारे पुर्खाओं को मिस्र से निकालने के समय अपने दास है यहोवा, जिसने ठीक अपने कतन के अनुसार अपनी प्रजा इस्राइल को विश्राम दिया है, जितनी भलाई की बातें उसने अपने दास मूसा के द्वारा कही थी, उनमें से एक भी बिना पूरी हुए नहीं रही, हमारा परमेश्वर यहोवा जैसे हमारे पुर्खाओ के संग रहता था, वैसे ही हमारे संग भी रहे, वह हम को त्याग न दे और ना हम को छोड़ दे, वह हमारे मन अपनी ओर ऐसा फिराय रखे कि हम उसके सब मारगों पर चला करें, और उसकी आग्याएं और विधियां और नियम जिन्हें उसने हमारे पुर्खाओं को दिया थ दूसरा नहीं. तो तुम्हारा मन हमारे परमेश्वर यहोवा की ओर ऐसी पूरी रीती से लगा रहे, कि आज के समान उसकी विधियों पर चलते और उसकी आग्याएं मानते रहो. तब राजा समस्त इस्राइल समेत यहोवा के सम्मुक मेलबली चड़ाने लगा, और जो पश चड़ाई, क्योंकि जो पीतल की वेधी यहोवा के सामने थी, वह उनके लिए छोटी थी. अता सुलेमान ने और उसके संग समस्त इस्राइल की एक बड़ी सभाने जो हमात की घाटी से लेकर मिस्र के नाले तक के सब देशों से एकटी हुई थी, दो सपताह तक अर्थात 14 दिन तक हमारे परमेश्वर यहोवा के सामने पर्व को माना. फिर आठवे दिन उसने प्रजा के लोगों को विदा किया, और वे राजा को धन्य, धन्य कहकर उस सब भलाई के कारण जो यहोवा ने अपने दासदाउद और अपनी प्रजा इस्राइल से की थी, आनंदित और मगन होकर अपने अपने देरे को चले गए. एक राजाओ नौ, एक से नौ तक, जब सुलेमान यहोवा के भवन और राजभवन को बना चुका, और जो कुछ उसने करना चाहा था, उसे कर चुका, तब यहोवा ने जैसे गिबोन में उसको दर्शन दिया था, वैसे ही दूस दावत के समान मन की खराए और सिधाई से अपने को मेरे सामने जानकर चलता रहे, और मेरी सब आग्याओं के अनुसार किया करे, और मेरी विध्यों और नियमों को मानता रहे, तो मैं तेरा राज्य इस्राइल के उपर सदा के लिए स्थिर करूंगा, जैसे की मैंने तेरे दावत को बचन दिया था, तेरे कुल में इस्राइल की गद्धी पर विराजने वाले सदा बने रहेंगे, परंतु यदि तुम लोग या तुम्हारे वंच के लोग मेरे पीछे चलना छोड़ दें, और मेरी उन आग्याओं और विध्यों को जो मैंने तुम को दी हैं, ना म लोगों में इस्राइल की उपमा दी जाएगी और उसका दृष्टान चलेगा, और यह भवन जो उचे पर रहेगा, तो जो कोई इसके पास होकर चलेगा, वह चकित होगा, और ताली बजाएगा और वे पूछेंगे, यहोवा ने इस देश और इस भवन के साथ क्यों ऐसा क किया है, तब लोग कहेंगे, उन्होंने अपने परमिश्वर यहोवा को जो उनके पुर्खाओं को मिस्र देश से निकाल लाया था, तचकर पराय देवताओं को पकड़ लिया, और उनको दंडिवत की और उनकी उपासना की, इस कारण यहोवा ने यह सब विपत्ती उन पर दाल दी,